नमस्कार प्यारे बच्चों, welcome to your channel selective learning Adda. जैसा कि हम पिछले वीडियो में twelfth class English NCERT based for session 2021 to session 2022 के लिए डिस्कशन कर चुके हैं। हमने आपको उसमें बताया था कि जो क्वेश्चन पेपर है वो आपके टू पार्ट्स में डिवाइडेड होगा, लिटरेचर एंड जनरल इंग्लिश। तो लिटरेचर के बारे में तो हम उसी में बता चुके हैं, लेकिन अब आपके हम, अ, जनरल इंग्लिश के बारे में यहाँ पर हम आपको ग्रामर का पोर्शन डिस्कस करेंगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इंग्लिश अगर आपको सीखना है फर्स्ट ऑफ ऑल आपको किसी भी लैंग्वेज के लिए उसका ग्रामर सीखना मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसीलिए इंग्लिश सीखने के लिए हमारे लिए भी आपका ग्रामर पोर्शन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए क्लास ट्वेल्थ के अकॉर्डिंग जो ग्रामर का पोर्शन रहेगा, जैसा कि हमने पिछले वाले वीडियो में बताया था, तो ग्रामर के पोर्शन के बारे में हम थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं कि ग्रामर का जो पोर्शन रहेगा वो किस टाइप का रहेगा। एक बार मैं अगेन राइट कर देता हूँ ग्रामर का पोर्शन जो किस तरीके का रहेगा, तो डिस्कशन हम कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो ग्रामर का पोर्शन रहेगा वो उसमें फर्स्ट पॉइंट आपका हो जाएगा transformation का। ऑलराइट, transformation. देखिए transformation अपने आप में एक बहुत वास्ट सिलेबस का टॉपिक है और इसके लिए आपको ये समझ लीजिए लगभग 30 से 40 पेज कवर करता है। इसके बाद में आपका सेकंड पॉइंट आ जाता है सिंथेसिस का, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट टॉपिक है। और इसके बाद थर्ड पॉइंट आपका आ जाता है डायरेक्ट इनडायरेक्ट का, direct and indirect speech, we can say narration. Alright, और आपका जो फोर्थ वाला पॉइंट आ जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी, वो आपका आ जाता है syntax का। तो these are mainly four topics. आपको लगता होगा कि बहुत छोटे-छोटे टॉपिक हैं, ये तो फोर टॉपिक हैं, बहुत जल्दी कवर हो जाएंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये जो फोर टॉपिक्स हैं यही पूरी इंग्लिश को कवर करते हैं, यहीं से पूरी इंग्लिश की कमांडिंग होती है। तो जनरली हम ऐसा कह सकते हैं कि ये टॉपिक अगर हमने कवर कर ली इंग्लिश में तो लगभग 60% इंग्लिश हमारे कवर में आ जाती है। तो यहाँ पर हम देखिए सबसे फर्स्ट वाला टॉपिक है जो आपका transformation, इसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो देखिएगा आप, अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए transformation होता क्या है। transformation होता क्या है भाई, transformation के बारे में इतना समझ लेते हैं। तो देखो प्यारे बच्चों, transformation की बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है और आप इसको रिमेंबर रख सकते हैं कि ट्रांसफॉर्म का मतलब क्या होता है कि हम किसी भी थिंग को उसकी जो आकृति है, उसका जो रूप है, उसको चेंज किए बिना उसको हम ट्रांसफॉर्म कर देते हैं। जैसे सपोज करिए कोई व्यक्ति है, दुबला पतला है, वो जिम गया, जिम में जाके उसने बॉडी बना ली, तो उसने क्या देखा, उसकी बॉडी ट्रांसफॉर्म हो गई, ठीक है, लेकिन उसकी शक्ल, उसका नाम वही रहा है, तो उसी को transformation बोलते हैं। सिमिलर यहाँ पर भी है, क्योंकि हम यहाँ पर इंग्लिश ग्रामर पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर हमें केवल और केवल सेंटेंस को चेंज करना है। तो इसकी डेफिनेशन जो हो जाएगी ना बच्चों, बहुत सिंपल हो जाएगी। तो क्या हो जाएगी, to change, to change the sentences without, without changing, without changing their meanings. All right, without changing their meanings is called, is called transformation. That is a simple definition. All right, तो ये आपकी transformation की सिंपल सी डेफिनेशन है। तो देखिए यहाँ पर हम transformation के लिए इतना बोल सकते हैं कि हम किसी भी सेंटेंस को उसके हम, अ, मीनिंग में बिना चेंजिंग किए हुए ही और उसको हम बदल दें, तो भाई वो, अ, वैसा तो आप सोच रहे हैं सर ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है? अरे बिल्कुल हो जाएगा, उसी को तो transformation बोलते हैं। जैसा मैंने आपको अभी अभी बताया, जस्ट जिम में गए, कोई दुबला पतला या कोई मोटा है, मोटा पतला हो जाता है, पतला मोटा हो जाता है, तो यही तो transformation होता है। तो देखिए मैं एक एग्जाम्पल लिख लेता हूँ, बहुत सिंपल सा, ठीक है। जैसे मान लो एक मोहन नाम का लड़का है, ठीक है ना, कौन है? मोहन नाम का लड़का, गोज टू स्कूल समटाइम्स, ठीक है ना। अब एक, अब आप जानते हैं ना गांव में क्या होता है, गांव में लोग आते हैं, वो कहते हैं मोहन है ना वो कभी-कभी स्कूल जाता है, क्यों जाता है अब ये तो पता नहीं। तो एक दूसरे काका आते हैं, वो कहते हैं अरे कुछ सीख पाए हो तुम, इस, इस सेंटेंस को दूसरी भाषा में बता के दिखाओ, तुम तो स्कूल जाते हो डेली, तुम दूसरी भाषा में बता गया। तो मोहन ने कही क्या देखो मैं स्कूल भले ही नहीं जाता, लेकिन मैं इस सेंटेंस को दूसरे तरीके से बना सकता हूँ, बिल्कुल बना सकता हूँ। तो उन्होंने कहा अरे तो, तो तुम्हें जानकारी है, तो देखो उन्होंने दूसरे तरीके से कैसे बनाया, Mohan does not always go to school. उन्होंने कहा हिंदी तो बताओ, मोहन हमेशा स्कूल नहीं जाता है, हमेशा स्कूल नहीं जाता है मतलब क्या हो गया, कभी कभी जाता है। काका बड़े खुश हो गए, उन्होंने कहा देख लो मोहन स्कूल नहीं जाता भले ही, लेकिन उसने बात बढ़िया बताई है। तो यहाँ पर प्यारे बच्चों हम कह सकते हैं कि transformation का एक्चुअल मीन्स यही होता है कि हम किसी भी सेंटेंस को विदाउट उसके मीनिंग में चेंजिंग किए उसको हम चेंज कर दें पूरी तरह से, वो सेंटेंस आपका transformation का कहला सकता है। जस्ट एग्जांपल आप देख सकते हैं कि मोहन स्कूल जाता ही नहीं था और यहाँ पर जा रहा है, ठीक है, क्योंकि देखो यहाँ पॉजिटिव है और यहाँ नेगेटिव है। तो यहाँ पर आप एक चीज़ देख सकते हैं कि मैंने इस नेगेटिव को पॉजिटिव में चेंज करने के लिए डबल नेगेटिव का यूज़ किया है, तब मुझे पता चला है। यानी कि यहाँ पर सम टाइम को ऑलवेज में या कुछ भी वो रूल्स के अकॉर्डिंग सब आगे हम डिस्कस करेंगे। ऑलराइट, तो देखिए अब हम यहाँ पर ये तो मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से transformation होता है, लेकिन अभी इतना आसान नहीं है। इसके टॉपिक तो देख लीजिए एक बार कितने टॉपिक्स हैं। तो देखिए सम जनरल रूल्स, मैं हेडिंग यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, some general rules Rules for transformation, transformation. देखिए transformation के लिए जनरल रूल्स की तो बात कर दी है, अब जनरल रूल हैं कौन-कौन से आप एक बार देखोगे, आप कह रहे हो कि जनरल रूल्स हैं तो इजीली समझ में आ जाएंगे, लेकिन नहीं बेटा जी इतने इजी नहीं है। देखो सबसे पहला पॉइंट आ जाता है interchange. Interchange का मतलब होता है transformation. Interchange in sentences, in sentences by removing, removing and using adverb, adverb to. इसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे कि एडवर्ब टू क्या होता है, इसके बारे में बताएंगे। Number second, interchange, interchange in degree of comparison, degree of comparison. अब आप लोग कह रहे होंगे डिग्री क्या चीज होती है, तो देखो जिस व्यक्ति ने बीएससी कर ली गांव में, उसके लिए क्या हो जाती है डिग्री, तो यानी कि उसके पास एक विशेषता आ जाती है। तो जो डिग्री बनती है वो कहाँ से बनती है भाई, विशेषता से। और विशेषता को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एडजेक्टिव। तो यहाँ पर भी आगे हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद में थर्ड पॉइंट आ जाता है आपका interchange in active and passive voice. Alright, active and passive voice, ये तो सबने पढ़े होंगे। देखो टेंथ में भी पढ़ते हैं, नाइन्थ में भी पढ़ते हैं, छोटे-छोटे एग्जाम में आते रहते हैं एक्टिव पैसिव, और छोटे-छोटे एग्जाम में नहीं आते हैं, ये यूपीएससी के एग्जाम में तक आ जाते हैं एक्टिव पैसिव। इतने छोटे तुच्छू से मत समझना, बहुत बड़े हैं। लेकिन अब यहाँ हम स्टैंडर्ड क्लास में तो इसके स्टैंडर्ड के हिसाब से ही पढ़ेंगे। क्या ये सोच लो अरे एक्टिव पैसिव तो बहुत हम तो आते हैं, नहीं, यहाँ स्टैंडर्ड के लेवल से आएंगे। उसके बाद देखते हैं नंबर नेक्स्ट। उसके बाद देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में आपका फोर पॉइंट में क्या रहेगा भाई, interchange. देखो interchange तो सब में करना है, क्योंकि interchange की तो बात ही आ रही है। इंटर का मतलब इंटर वाली क्लास नहीं है, ये मत सोच लेना। इंटर का मतलब क्या है, आंतरिक परिवर्तन करना है हमें, उसके अंदर से बदलाव करना है। मीनिंग वही रहे, मुकेश है तो मुकेश ही रहे, कपड़ा नहीं पहना दो उन्हें तो मुकेश रहेंगे तो मुकेश ही, और एक दिन फटे पुराने पहना दो तब भी मुकेश रहेंगे। तो interchange करना है। Interchange in affirmative, affirmative and negative sentences, negative sentences. अब आप लोग यहाँ पे एक चीज गौर कर रहे हो कि हर चीज में सेंटेंसेस क्यों आ रहा है भाई, ये बीच में घुस घुस के। तो बेटा देखो मैं आपको एक चीज और बता दूं, सेंटेंसेस के बारे में आपको पूरी नॉलेज होनी चाहिए, और सेंटेंसेस की क्लास अटेंड करने के लिए आप लोग हमारी एक वीडियो अभी हम जल्दी से अपलोड करेंगे, उसको भी आप देखें, वहां पर सेंटेंस पूरा डिस्कस किया जाएगा, सेंटेंस होता क्या है, सेंटेंस कितने प्रकार के होते हैं, वहां सब बताया जाएगा, अफर्मेटिव नेगेटिव क्या होता है सब बताया जाएगा। उसके बाद देखिए फाइव पॉइंट में interchange interchange in assertive, assertive and interrogative, interrogative, interrogative sentences. Alright, ये आपका point number 5 and point number 6, interchange, interchange in assertive, assertive and exclamatory, exclamatory sentences. Alright, तो ये भी आपका एक टॉपिक यहाँ पर हो गया 6 वाला। अब उसके बाद हम 7 पर चलते हैं, interchange, interchange in parts of speech, parts of speech. इसके बाद में नंबर एट, नंबर 8 में आ जाएंगे interchange in simple, complex and compound sentences. Alright, तो ये आपके टॉपिक्स हैं जिसे हम पिछले वाले, जैसे हमने पिछले वाले में बताया था आपको कि देखिए यहाँ पर ओवरऑल interchange इन, अ, आपका removing and using adverb too, उसके बाद में interchange in degree of comparison, interchange in active and passive voice, उसके बाद में आपका interchange in affirmative and negative sentence, यानी कि अफर्मेटिव से नेगेटिव, नेगेटिव से अफर्मेटिव कैसे आपको चेंज करना है, ठीक है। लेकिन हम अफर्मेटिव से नेगेटिव तो कर देंगे, जैसे पापा ने कहा कि जाके बाजार से सब्जी ले आओ, तो ये नहीं कहेंगे कि मैं सब्जी नहीं लेके आऊँगा, सब्जी लेके आऊँगा, लेकिन उसको नेगेटिव बना के कैसे कहूँगा कि पापा मैं सब्जी नहीं लेके आ रहा, तुरंत वहीं खड़े होंगे कि नहीं लेके आएगा अभी भगाए यहाँ से, तो उसको हम नेगेटिव कैसे करेंगे वो भी देखेंगे। उसके बाद देखिए interchange in assertive and interrogative sentence, assertive को इंट्रोगेटिव में कैसे बदलना है। जैसे मान लीजिए मम्मी ने कहा कि तुमने किताब पढ़ ली, तो तुमने कहा नहीं पढ़ी, मम्मी ने कहा क्यों नहीं पढ़ी, तो क्यों का मतलब उन्होंने क्वेश्चन किया, तो क्वेश्चन वाला क्या हो जाता है इंट्रोगेटिव, और असर्टिव में क्या होता है हम डायरेक्टली आंसर देते हैं। उसके बाद में आपका आ जाएगा interchange in assertive and exclamatory. Exclamatory assertive sentence के बारे में हम जैसा कि हमने बता दिया है, हम सेंटेंस वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। उसके बाद में interchange in parts of speech, parts of speech क्या होता है, देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप इसको हमारी वीडियो जब हम वहाँ पे अपलोड कर देंगे तो आप इसको जरूर देखें। पार्ट्स ऑफ स्पीच है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको अगर जिसने अच्छे से सीखा है ना उसको प्रॉब्लम ही नहीं आती है। उसके बाद हम देखिए next interchange in simple complex and compound, ये थोड़ा स्टैंडर्ड लेवल का आपका कोर्स हो जाता है, इसके बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे, don't worry. अब हम चलते हैं देखिए नेक्स्ट, इसके बाद में हमारा फर्स्ट पॉइंट जो है, जैसा कि मैंने आपको बताया है कि हम फर्स्ट पॉइंट पर चलते हैं, interchange in, interchange in sentences, sentences by by removing removing and using and using adverb adverb to. Alright, तो बे, बेटा देखो यहाँ पर हम इस जो डिस्कस करने जा रहे हैं ना एडवर्ब टू, तो अब एडवर्ब टू के बारे में एक बार हम बता दें आपको एडवर्ब क्या होता है। सबसे पहले देखो भाई, जो बहुत देर से परेशान कर रहा है हमें एडवर्ब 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 रट लगा ली है। चलो एडवर्ब ही देख लेते हैं क्या चीज़ होती है भाई। इसकी फुल डिटेल में हम आपके पार्ट्स ऑफ स्पीच में इसको डिस्कस करेंगे, लेकिन फिलहाल में मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखिए एडवर्ब का मतलब क्या होता है, देखो इसमें लिखा है वर्ब दिया है, ठीक है, और वर्ब के साथ में ऐड हो रहा है। इसका मतलब क्या है कि वर्ब की जो विशेषता बता रहे होंगे ना उसको एडवर्ब बोलते हैं। सिंपल सी डेफिनेशन है, कोई दिक्कत ही नहीं है यहाँ पर। जो वर्ड्स जो होते हैं भाई, देखो स्पीच का मतलब क्या है, एक वर्ड है। वर्ड ऐसे वर्ड जो होते हैं जो वर्ब की विशेषता बताते हैं, क्रिया की विशेषता बताते हैं, वर्ड वर्ब होते हैं। यहाँ पर जो ये आपका ये, ये जो लिखा है ना टू, ये यहाँ पर कुछ इसी तरह की विशेषता बताएगा। अब देखो हम इसको डिस्कस करेंगे अभी पूरी तरीके से कि ये होता क्या है भाई। तो अब देखो हम आ जाते हैं भाई कि देखो एडवर्ब टू का यहाँ पर सबसे पहले पढ़ लेते हैं पॉइंट नंबर फर्स्ट में, removing, removal of adverb to. इसको हम रिमूव कैसे करेंगे जिससे कि हमारा सेंटेंस भी interchange हो जाए और ये बबुआ भाग भी जाए यहाँ से, ये दिखाई ना दे सेंटेंस में, इसकी काली शकल बुरी लगती है मुझे, इसको भगाओ यहाँ से, भगा दूँगा सर थोड़ी देर रुक जाओ। देखो इसका फर्स्ट रूल भाई सिंपल है रूल, उसमें कुछ दिक्कत ही नहीं है। देखो नंबर फर्स्ट, टू को क्या करते हैं ना, इस टू को हटा के हम सो में चेंज कर देते हैं, यानी कि सुला देते हैं। सो का मतलब सो जा बेटा, जा भाग जा। टू को सो में बदल देते हैं, लेकिन इसके साथ भी कंडीशन है। इसने कहा सोऊँगा तभी जब मेरे साथ में मेरा छोटा भाई भी होगा, ये वाला टू होगा। ये टू जो होता है ना बेटा, इसको मैं बता दूं आपको, इसको इन्फाइनाइटिव बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? इन्फाइनाइटिव। अब ये इन्फाइनाइटिव क्या है सर, ये कौन सा आपने बवाल यहाँ पे लिख दिया? ये बवाल नहीं है बेटा। इन्फाइनाइटिव क्या होता है, एक ये वर्ब होता है भाई। वर्ब वाले टॉपिक में डिस्कस करेंगे कि वर्ब आखिर में होता क्या है और ये इन्फाइनाइटिव क्या है, इसको भी हम डिस्कस करेंगे, don't worry. तो देखिए यहाँ पर इस टू को जो होता है ना, इसने कहा कि मैं सो तो जाऊँगा लेकिन मेरे साथ में ये बबुआ होना चाहिए, छोटा वाला मेरा भैया टू। तो भाई क्या जब तुम चेंज हो रहे हो सो में, तुम तो सो जा रहे हो, मैं भी तो किसी में चेंज, चेंज होऊँगा। तो यहाँ पर देखो ये भी चेंज होता है। यहाँ पर अपने साथ में एक तो ये अपने दादा को लेके आता है that, that यहाँ पर ये कंजक्शन है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर ये मैंने थोड़ी देर के लिए कुछ नहीं लिखा, मैंने कहा थोड़ा गैप तो रख लो भाई, कोरोना चल रहा है, पास पास में लेट के सो गए, कोरोना तो मैं भी हो जाएगा। फिर उसके बाद में भाई देखो यहाँ पर इनकी ये, ये यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब भी यूज करते हैं बेटा, इसमें कैन और कुड, साथ में इसको नेगेटिव भी बनाते हैं।
Not plus उसके बाद में ईटीसी जो दिया होता है वो हम यूज करते हैं। अब आप समझना, यहाँ पर can not could not use किया गया है, ठीक है। उसके बाद में भाई देखो यहाँ पर ईटीसी जो भी सेंटेंस में दिया होगा, आप लोग ध्यान रखना transformation करते समय कि हमें सेंटेंस को कहीं ना कहीं उसको नेगेटिव बनाना होगा। अगर नेगेटिव दिया है तो उसको अफर्मेटिव बनाना होगा, तभी हम उसको interchange कर सकते हैं। जैसे अफर्मेटिव दिया तो नेगेटिव बनाएंगे और नेगेटिव दिया तो अफर्मेटिव बनाएंगे, ठीक है ना। तो ये हमें ध्यान रखना होगा। अब ये कहेंगे सर यहाँ पे कुछ तो लिख दो, अभी नहीं, अभी तो कोरोना चल रहा है, कोरोना के बाद में तो कुछ यहाँ पे आएगा, बिल्कुल आएगा बबुआ, यहाँ पे बिल्कुल आएगा। देखो यहाँ पर क्या आता है, यहाँ प्रोनाउन केस आते हैं। अब वो प्रोनाउन केस कौन कौन से आते हैं मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए जो ब्लैंक्स वाला ऑप्शन होता है, ब्लैंक्स वाले ऑप्शन में बेटा यूज कर देते हैं आपके प्रोनाउन केस। प्रोनाउन केस क्या होते हैं, अब ये तो आपको मैं प्रोनाउन वाले टॉपिक में ही जाहिर सी बात अच्छे से बता पाऊंगा, लेकिन यहाँ बता दे रहा हूँ। देखो I, we, you, he, she, it, ठीक है, दे, ये बाबू सभी क्या होते हैं बेटा, ये सभी प्रोनाउन केस होते हैं, ठीक है ना। ये सभी क्या होते हैं, प्रोनाउन केस होते हैं। तो देखो बेटा इनको हम यहाँ पर बेटा यूज कर सकते हैं। जो ब्लैंक्स वाला जो हमारा जो दैट के बाद में जो दिया है ना, वहां पर हम आपके प्रोनाउन केसेस का यूज कर सकते हैं। ऑलराइट, अब देखेंगे ये सर करेंगे कब, किस कंडीशन में यूज करेंगे। तो देखो बेटा ये कौन सी कंडीशन में यूज करे जाएंगे, मैं आपको एक एग्जांपल ले ले रहा हूँ छोटा सा, ठीक है ना, एक छोटा सा एग्जाम्पल है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे लिख दिया मैंने he is too weak, he is too weak to learn English, he is too weak to learn English. अब देखो इसमें दोनों भैया दिए हैं, बड़े भैया संदीप और छोटे भैया कुलदीप, दोनों दिए हैं इसमें। अब इन दोनों को चेंज करेंगे भाई, हमारा मेन मकसद तो है कि बड़े भैया को भगा तो छोटे भैया अपने आप भाग जाएंगे। तो हमने रूल में सीखा है कि he is so weak, clear. और टू को यहाँ से रिप्लेस करेंगे तो सबसे पहले तो कंजक्शन लिखेंगे दैट, उसके बाद में यहाँ ही कुछ ब्लैंक्स छोड़ा था, खाली स्थान, हमने खाली स्थान वाली जगह पर यहाँ पर क्या यूज करना है आपको, यही प्रोनाउन केस यूज करने हैं। प्रोनाउन केस कौन से वाले, ये। अब यहीं पर आपको एक चीज फोकस करनी है। देखो यहाँ पर जो हम प्रोनाउन केसेस यूज करेंगे उस प्रोनाउन केसेस के लिए हमें क्या करना होगा कि यहाँ पर देखो जो सब्जेक्ट होगा ना ये, इसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पर प्रोनाउन केस आएगा, इसके अकॉर्डिंग जो यहाँ पर सब्जेक्ट होगा। तो देखो यहाँ पर सब्जेक्ट अभी तो फिलहाल के लिए ही दिया है, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा। यहाँ पर मुकेश, भूरा, ठीक है, ये नाम दिए होते ना, तब भी यहाँ पर यूज करते। कहने का मतलब क्या है, मेल दिया होगा तो ही, फीमेल दिया होगा तो सी, और मेल और फीमेल पता नहीं चल रहा हो तो क्या यूज करेंगे, तो बेटा उसको बोलते हैं कॉमन जेंडर। तब भी वहां पर क्या आता है, फीमेल मेल वाला केस आता है, ध्यान रखना हमेशा। जैसे कहते हैं ना डॉक्टर आ गया, अब डॉक्टर तो दोनों होते हैं, मेल और फीमेल, लेकिन हमेशा ये नहीं कहते डॉक्टर आ गई, क्या बोलते हैं, डॉक्टर आ गया, ठीक है, मास्टर आ गया, टीचर आ गए, टीचर आ गई बोला है, नहीं बोला ना, टीचर आ गया, ठीक है ना। तो इस तरीके से उसके बाद देखो हमने दैट भी यूज कर लिया, ही यूज कर लिया, उसके बाद हमारा बचता है कैन नॉट, फिर उसके बाद में लर्न, और यहाँ पे आ गया आपका इंग्लिश, ठीक है। अब देखो आपने कहा सर इसमें आपने कैन नॉट ही क्यों लगाया, हमने तो वहां पर could not भी लिखा था, तो बेटा could not भी यूज करेंगे, could not कब यूज करेंगे, तो जैसा कि आपको मैं बता दूं, देखो यहाँ पर थोड़ी देर के लिए जो बेटा ये कैन होता है ना वो प्रेजेंट की कंडीशन बताने के लिए, और जो कुड होता है ना वो बेटा पास्ट की कंडीशन बताने के लिए, यानी कि पास्ट का टेंस जब होगा तब आप could use करेंगे, और जब प्रेजेंट का होगा तो वहां पर आप can use करेंगे। तो भाई देख रहे हैं ना कि ही is to week, अभी तो वो है, वो कहना वो बहुत कमजोर है, है का मतलब अभी तो जिंदा है तो प्रेजेंट है, तो प्रेजेंट के लिए कैन. और कहता ही वॉज टू वीक, वो बहुत कमजोर था, कमजोर था तो मर गया, तो वो था की बात हो गई ना, तो वो वहां पर हम क्या यूज करेंगे, कुड, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम यहाँ पर रिमूव टू कर सकते हैं, मैंने आपको सारे रूल्स बताए हैं। चलिए तो एक दो एग्जाम्पल और देख लेते हैं भाई, इतनी सरल कहाँ है, और एक दो एग्जाम्पल से पता चलेगा, केवल ही थोड़ा ही है, और भी आएंगे। तो देखो मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिखा, you are, you are too lazy to get up, get up early in the morning. ये जानते हो किस कौन से नाम के लड़के के संग में होता है? देखो बुरा मत मानना, जिसका नाम प्रदीप होता है ना उसको पिद्दी बोलते हैं, तो उसके साथ में होता है कि you are to lazy, तुम बहुत आलसी हो भाई, to get up early in the morning, यानी कि सुबह जल्दी नहीं उठ पाते हैं। तो देखो इसको कैसे चेंज करेंगे, you are so lazy, you are so lazy that, अब यहां भी आपका प्रोनाउन केस कौन सा हो जाएगा, you, because यहां पर सब्जेक्ट क्या दिया है, यू, तो जो यहां पर सब्जेक्ट आता है उसके अकॉर्डिंग यहां पर प्रोनाउन केस यूज करते हैं, आप लोग रिमेंबर रखना। ओके, आगे हम बात करेंगे, यहां पर दूसरा केस भी आएगा, यहां पर ऐसा नहीं है कि यहां जो सब्जेक्ट दिया उसके अकॉर्डिंग यहां यूज करेंगे, वो आगे हम बात करेंगे। तो देखिए पहले इसको कर लेते हैं, you can not get up early in the morning, alright. तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि इस तरीके से हम चेंज कर सकते हैं। अब देखो आपने यहाँ पर यही दो सेंटेंस देखे हैं, इसके अलावा भी भाई और भी सेंटेंस देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखो कुछ में जिसमें हम पास्ट की बात करें तो पास्ट की बात के लिए मैंने ले लिया यहाँ पर शंकु। शंकु नाम का एक व्यक्ति था, was too honest to steal The gold watch. पहले भाई एक चैप्टर आता था द गोल्ड वॉच का ट्वेल्थ में, अब वो चेंज हो गया। तो एक शंकु नाम का व्यक्ति था, उसकी फैमिली में बहुत परेशानी थी। परेशानियां क्या थी, उसने छोटी छोटी लोन ले रखी थी लोगों से, कर्जा ले लिया था भाई, और उसको सैलरी जो मिलती थी ना बहुत कम मिलती थी। तो उसने क्या सोचा कि उसका एक बॉस था उसकी फैक्ट्री में, उसने कहा मैं उसकी सोने की घड़ी चुरा लूँगा, तो घड़ी चुराने से क्या होगा, मेरी फैमिली की जो प्रॉब्लम्स हैं वो दूर हो जाएंगी। लेकिन वो बेचारा था क्या पता है, देखो जो व्यक्ति गरीब होता है ना वो मन से बहुत ईमानदार होता है, तो वो ईमानदार व्यक्ति था एकदम शंकु। तो उसने कोशिश तो करी कि मैं चुरा लूँगा, देखो जो परेशानियाँ आती हैं तो व्यक्ति को शैतान बनाने पर मजबूर कर देती हैं, लेकिन वो मन से तो ईमानदार था। तो उसने कोशिश करी, लेकिन हुआ क्या, वो हुआ क्या यहाँ पे हम देख लेते हैं। Shanku was so honest, Shanku इतना ईमानदार था that he could not steal, steal the gold watch, वह उस घड़ी को चुरा नहीं पाया बेचारा, ठीक है ना। शंकु इतना ईमानदार था कि घड़ी को चुरा ही नहीं पाया। तो देखो यहाँ पर एक बात होती है ना, जो व्यक्ति गरीब होता है वो चोरी करने में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेता है। वो कहता है मुझे दो रोटी मिल जाए, शाम को मैं रोटी खा के चैन से सो जाऊँ, खाना मिल जाए, बहुत है मेरे लिए। तो ये ईमानदार लोगों की एक पहचान होती है। चलिए कोई बात नहीं। तो यहाँ पर बच्चों आप लोग समझ गए ना कि देखिए जो सब्जेक्ट दिया होता है उसके अकॉर्डिंग ही हम यहाँ पर प्रोनाउन केस यूज करते हैं। अब जैसे यहाँ पर शंकु था तो शंकु के अकॉर्डिंग मैंने ही लिया है। अगर यहाँ पर शंकी होती, उसकी वाइफ होती, तो यहाँ पर हम सी यूज करते, यहाँ आई लिखा हुआ तो यहाँ पे आई यूज करते, यहाँ वी लिखा होता तो यहाँ वी लिखते। तो कहने का मतलब क्या है, इसके अकॉर्डिंग ही हम सब्जेक्ट का यूज करते हैं। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा कि हम कैसे एडवर्ब टू को रिमूव करते हैं व्हेन उसके साथ में आपको आ, उसका छोटा भाई इन्फिनेटिव टू भी दिया होता है। ये वाला इन्फिनेटिव टू अगर ये दिया होता है तभी हम इसको यूज करते हैं। अब देखिए, अब मैं इसको थोड़ा ना अलग स्टैंडर्ड लेवल से ले जाता हूँ। स्टैंडर्ड लेवल से क्या है बेटा, रूल नंबर टू में आप लोग नोट कर लेना। देखो मैं जो बोलता हूँ ना उसको आप नोट कर, नोट्स बना लेना, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। देखो रूल नंबर टू में क्या है कि यदि सेंटेंस, यदि sentence subject plus verb plus to plus adjective, यहाँ पर बच्चों देखना जो ऑनेस्ट था ना वो एडजेक्टिव था, तो यहाँ पर टू के बाद एडजेक्टिव कंपलसरी आएगा, एडजेक्टिव नहीं आएगा तो समस्या होगी। उसके बाद में बेटा यहाँ पे फॉर दिया होगा और उसके बाद में क्या दिया होगा, नाउन। अब की बार भाई थोड़ी कंडीशन चेंज कर दी, उनने कहा मेरी बन नहीं रही है, मेरे भाई से मेरी बन नहीं रही, तो पापा ने कहा कही कि नहीं बन रही है तो कोई बात नहीं, तुम अपने साथ अपने फ्रेंड को, अपने फ्रेंड के साथ सो जाओ, एफ फॉर फ्रेंड। तो यहाँ पर फॉर दिया है ना, फॉर प्लस नाउन दे दिया है। अब जब ये कंडीशन दी होगी ना बेटा, तब इसको कैसे चेंज करोगे आप लोग समझ लो, बहुत सिंपल सी भाषा है, सेम वही है। इसमें क्या करेंगे हम, subject plus verb प्लस यहाँ पर तो आपको क्या करना है, सो यूज करना है। अब आप कह रहे हैं सर इसके साथ में छोटा भाई तो है नहीं, तो बेटा इसकी बन नहीं रही थी ना, इसलिए छोटा भाई नहीं, इसने अपने फ्रेंड को ले लिया है। तो देखो यहाँ पर एडजेक्टिव रहेगा, वही कंडीशन रहेगी सेम एडजेक्टिव के बाद में। फिर उसके बाद में बेटा यहाँ पर हम लिख लेंगे दैट, और दैट के बाद में वही यहाँ पर सब्जेक्ट केस हो जाएगा। उसके बाद में can oblique could plus यहाँ पर नॉट की आवश्यकता होगी तो not use करेंगे। और उसके बाद में देखो यहाँ पर एक पॉइंट आप लोग ध्यान रखेंगे कि यहाँ देखो ये आपको ध्यान रखना है कि यहाँ वर्ब जरूर आना है, ये आप लोग ध्यान रखें, क्योंकि यहाँ पर देखो सेंट हम मैं आगे आपको एक क्लास में पढ़ाऊंगा कि देखो यहाँ पर दो क्लॉज बन जाते हैं, एक तो ये एक सेंटेंस बन जाता है पूरा यहाँ तक, और जैसे ही यहाँ दैट लगा देते हैं that conjunction हो गया, फिर यहाँ एक और सब्जेक्ट आता है, फिर एक ये क्लॉज अलग बन जाता है। तो जब दो क्लॉज बनते हैं तो एटलीस्ट उसमें टू वर्ब्स भी होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखो नॉट के बाद में वर्ब होना कंपलसरी है, तो वर्ब के लिए मैं आपको बताऊंगा अभी वर्ब भी आएगा, और उसके बाद में नाउन। ऑलराइट, बहुत सिंपल सी बात है। अब देख लेते हैं भाई, मैंने एक यहाँ पर सेंटेंस लिखा एग्जाम्पल में, जैसे Kamal is too wicked. Wicked का मतलब जानते हो क्या होता है? विक्ड का मतलब होता है दुष्ट, ऐसा व्यक्ति जो जिसको लोग पसंद नहीं करते हों, फॉर अ लीडर। मान लो वो नेताजी उस पर खड़े हो गए, उन्होंने कहा प्रधानी का इलेक्शन लड़ना अब की बार, तो गांव के लोगों ने क्या कहा, जो ताऊ थे, कि कमल is to wicked, कमल बहुत दुष्ट है भाई, इसे वोट मत दे देना धोखे से भी, ये नेता नहीं बन सकता किसी भी हाल में। तो देखो भाई यहाँ पर लिखा है ना फॉर अ लीडर, यानी कि नेता बनने के लिए ये बहुत कम विक्ड है, दुष्ट है बहुत ज़्यादा, ये बुरा व्यक्ति है। अब देखो भाई इसको कैसे लिखेंगे, तब इसको हम ऐसे ही चेंज कर देंगे, Kamal is so wicked, Kamal is so wicked that फिर यूज करेंगे, ये जो फॉर है ना इसको रिप्लेस कर देंगे दैट में। और उसके बाद देखो यहाँ क्या आता है सब्जेक्ट, तो कमल के लिए क्या हो जाएगा ही, और उसके बाद में क्या यूज करेंगे can not, और can not के बाद में वर्ब। यहाँ पे वर्ब के लिए आपको ध्यान रखना है, जब कोई भी वर्ब नहीं दिया हो तब आप लोग ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर देखो वर्ब की मम्मी होती है, वर्ब की मम्मी, ठीक है ना, बी, इनको वर्ब की मम्मी बोलते हैं। इनके साथ में पूरा परिवार चलता है। देखो सब इनके चार पांच बच्चे हैं इकट्ठे, is R M, ठीक है ना, वॉज वर, और भी हैं हैज have had, सब इनके, सब इनके बच्चे हैं, ये, ये सबकी मम्मी है। तो इनको ले आते हैं हम, क्योंकि is R M तो हम यहाँ यूज़ कर चुके हैं, और देखो उसके बाद में एक हेल्पिंग वर्ब ऑलरेडी यूज़ कर चुके हैं कैन, तो यहाँ पर हम मम्मी को ही लिखेंगे he can not be a leader. तो ये सेंटेंस भी हो गया इजीली। देख रहे हैं कमल is to wicked, तो Kamal is so wicked for a leader that he can not be a leader. वो इतना दुष्ट है कि वो नेता नहीं बन सकता। ताऊ ने जी कह दी भाई तुझे वोट नहीं मिलेगा गांव में से, भाग जाए यहाँ से। दूसरा एक और सेंटेंस देख लेते हैं। देखो I am, M को हटा दें भाई, एम तो बहुत बार लिख लिया है ना, अब थोड़ा पास्ट में लेके चलते हैं। पास्ट के लिए मैंने लिख लिया I was, I was too shamed, ठीक है ना। सेम्ड, सेम्ड का मतलब क्या होता है? शर्मीला, ठीक है ना। शर्मीला का मतलब क्या है, जब गांव में कोई भी भाभी जब कह देती है ना आ जाओ ना देवर जी इधर, तो वो क्या शर्मा जाते हैं, तो यहाँ पर उसको हम क्या कह सकते हैं, सेम्ड। फिर उसके बाद में for, I was, I was too shamed for, यहाँ पर फॉर राइट कर लेते हैं, फॉर अ, मैंने लिख लिया यहाँ पर सिंगर या डांसर लिख लेते हैं भाई, सीधी सी बात है, क्योंकि नाचने के लिए भाभी बुलाती हैं जब गाने बजते हैं तब। तो देखो इसको कैसे लिखेंगे, I was so shamed that I could not, I could not be a dancer, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पर बच्चों एक बात और आप लोग ध्यान रखना, मैं नोट करके आपको लिखा दे रहा हूँ, नोट करके जरूर लिखें। नोट करके क्या लिखना है कि देखो कैन not यानी कि कैन और कुड के अलावा, के अलावा other helping verb, other helping verbs, भाई हेल्पिंग वर्ब तो आपको आती होंगी, नहीं आती हैं तो वो बता देंगे। जैसे कि आपको मैं बता दूं do, does, उसके बाद में आप यूज कर सकते हैं डिड या फिर will, shall, would, should का प्रयोग, का प्रयोग भी किया जा सकता है, ठीक है ना। आप लोग ध्यान रखेंगे तो देखो बस हमारा तो यही मकसद है कि आप लोग बढ़िया से बढ़िया सीखें। जो भी नोट्स आपको यहाँ दिए जाएंगे ना वो आप अपनी कॉपी में नोट कर लें और बहुत ही अच्छे तरीके से आगे की क्लास हम नेक्स्ट डे लेकर आएंगे। तब तक के लिए बाय बाय, thank you. हमारे वीडियो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके भी बताएं कि आपको यह वीडियो देखकर कैसा लगा। My self neetesh raghav, धन्यवाद।